अब हम पढ़ेंगे बंगाल के प्रशासन की दोहरी व्यवस्था। सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी से ईस्ट इंडिया कंपनी बंगाल की वास्तविक स्वामी अवश्य हो गई। कंपनी की सेना का बंगाल पर एक छत्र नियंत्रण स्थापित हो गया और राजनीति की संपूर्ण शक्ति सेना के शक्ति इसके हाथों में आ गई। अपनी आंतरिक और बाह्य सुरक्षा के लिए नवाब कंपनी पर पूरी तरह आश्रित हो गया था। दीवान के रूप में कंपनी सीधे ही राजस्व वसूल करने लगी। कंपनी को अपना उप सूबेदार ना, नामांकित करने का अधिकार मिल गया। इस तरह कंपनी का निजामत अथवा पुलिस और न्यायिक शक्तियों का पर पूरा नियंत्रण स्थापित हो गया। इतिहास में इस व्यवस्था को दोहरी या द्वैत द्वैत सरकार कहा जाता है। यह इतिहास में इस व्यवस्था को, यह व्यवस्था अंग्रेज़ों के लिए बहुत लाभकारी सिद्ध हुई। इस प्रकार कंपनी का सत्ता पर पूरा अधिकार हो गया, जबकि उनके ऊपर किसी प्रकार की ज़िम्मेदारी नहीं थी। प्रशासन का दायित्व दायित्व नवाब और उसके पदाधिकारियों पर था। हालाँकि इसका निर्वाह करने की शक्ति उसके पास नहीं थी। अब शासन की विफलताओं के लिए भारतीयों पर दोषारोपण किया जा सकता था, जबकि इससे प्राप्त लाभों का उपयोग कंपनी करती थी। बंगाल की जनता के लिए यह बहुत क्लेशपूर्ण और घातक परिस्थिति थी, क्योंकि उनके हितों की रक्षा न तो कंपनी ही करती थी, न न ही कंपनी करती थी, न नवाब। कंपनी के अधिकारियों, अधिकारी बंगाल की जनता पर मनमाने अत्याचार कर रहे थे और ये अत्याचार दिन ब दिन बढ़ते ही जा रहे थे। क्लाइव के शब्दों में मैं केवल इतना कहूँगा कि स्वेच्छाचारी शासन, भ्रांति, घूसखोरी, भ्रष्टाचार और जबरन धन घसोटने के ऐसा दृश्य बंगाल के अलावा किसी भी अन्य राज्य में कभी देखा सुना नहीं गया। इतनी अन्यायपूर्ण लूट खसोट से कंपनी बेशुमार संपत्ति बटोरने में जुटी हुई थी। जब से मीर जाफ़र दोबारा सूबेदारी संभाली थी, बंगाल, बिहार और उड़ीसा इन तीनों प्रांतों से तीस लाख स्टार्लिंग पाउंड की राजस्व वसूली का काम सीधे कंपनी के अधिकारियों की मुट्ठी में आ गया था। कंपनी के अधिकारी नवाब से लेकर सत्ता से जुड़े छोटे से छोटे जमींदारों तक तक प्रत्येक व्यक्ति पर शुल्क थोप देते थे और उसे ज़बरदस्ती वसूल लेते थे। कंपनी के पदाधिकारी अपनी ओर से बंगाल की संपदा को दोनों हाथों से बटोर रहे थे, जिसके परिणामस्वरूप बंगाल कंगाली की कगार पर आ पहुँचा। कंपनी ने भारतीय माल खरीदने के लिए इंग्लैंड से धन भेजना बंद कर दिया। इसके स्थान पर वे बंगाल से प्राप्त राजस्व से ही भारतीय माल खरीदते और इसे विदेशों में बेचते। इस धन को कंपनी की लागत पूंजी समझा जाता था और इसे कंपनी के लाभ के रूप में स्वीकार किया जाता था। सबसे बढ़कर बात यह थी कि मुनाफे के इस धन से ब्रिटिश सरकार भी अपना हिस्सा चाहती थी। सत्रह सौ सड़सठ में ब्रिटिश सरकार ने कंपनी को चार लाख पाउंड का भुगतान करने का आदेश दिया। सत्रह सौ छाछठ, सत्रह सौ सड़सठ और अड़सठ में बंगाल से लगभग सत्रह सत्तावन लाख पाउंड की धन निकासी हुई। इस दोहरे शासन का दुष्परिणाम यह हुआ कि बंगाल से धन निकासी के फलस्वरूप यह प्रांत दरिद्र हो गया और इसकी दशा जर्जर हो गई। 1770 में बंगाल में अकाल पड़ा। यह अकाल मानव जात के इतिहास में बड़े भयंकर अकालों में से एक सिद्ध हुआ। लाखों की संख्या में लोगों की मृत्यु हुई और बंगाल की एक तिहाई जनसंख्या को इस विध्वंस के भीषण परिणाम भुगतने पड़े। हालाँकि यह अकाल वर्षा के अभाव के कारण पड़ा था, पर इसका विनाशकारी प्रभाव कंपनी की नीतियों के फलस्वरूप बहुत बढ़ गया। और वारेन हेस्टिंग सत्रह सौ बहत्तर से सत्रह सौ पचासी और कॉर्नवालिस सत्रह सौ छियासी से सत्रह सौ तिरानवे के युद्ध। सत्रह सौ बहत्तर तक ईस्ट इंडिया कंपनी भारत की एक प्रमुख शक्ति बन चुकी थी और अब आगे विजय से पहले इसके इंग्लैंड में बैठे डायरेक्टर डायरेक्टर और भारत में इसके अधिकारी बंगाल में अपनी स्थिति को मजबूत बना लेना चाहते थे। फिर भी भारतीय राजाओं के आपसी मामलों में दखल देने की उनकी आदत और इलाके तथा धन के के उनके लालच ने जल्द ही उनके अनेक युद्धों में उलझा दिया। सत्रह सौ छाछठ में उन्होंने मैसूर के हैदर अली पर हमले के हमले में हैदराबाद के निजाम का साथ दिया, पर हैदर अली ने मद्रास काउंसिल को अपनी शर्तों पर शांति की संधि के लिए मजबूर कर दिया। फिर सत्रह सौ पैंसठ में अंग्रेजों का मराठों से टकराव हुआ। तब मराठों में शासन के लिए एक कड़ा संघर्ष चल रहा था, जिसमें बालक पेशवा माधवराव द्वितीय के समर्थक नाना फडणवीस के नेतृत्व में एक ओर थे और रघुनाथ राव के समर्थक दूसरी ओर थे। बम्बई के ब्रिटिश अधिकारियों ने रघुनाथ राव की ओर से हस्तक्षेप का निश्चय किया। उन्हें आशा थी कि उनके कुछ देशवासियों ने बंगाल और मद्रास में जो कुछ कर दिखाया था, वैसा ही कुछ काम वे कर सकेंगे और नतीजतन उनको धन लाभ होगा। इस कारण वे मराठों के साथ एक लंबी लड़ाई में उलझ गए, जो 1775 से सत्रह तक चली। यह भारत में ब्रिटिश शक्ति के लिए बहुत अशुभ घड़ी थी। सभी मराठा सरदार और पेशवा उसके प्रधानमंत्री नाना फडणवीस की ओर से एक हो गए। दक्षिण भारत के शासक अपने बीच अंग्रेजों की उपस्थिति से बहुत दिनों से चिढ़े हुए थे और इस घड़ी का फायदा उठाकर हैदर अली और निजाम ने कंपनी के खिलाफ युद्ध छेड़ दिया। इस तरह अब अंग्रेजों को मराठों, मैसूर और हैदराबाद के शक्तिशाली गठजोड़ का सामना करना पड़ रहा था। इसके अलावा सत्रह सौ छिहत्तर में अमेरिका की की जनता ने विद्रोह कर दिया था। इस लड़ाई में अंग्रेजों की लगातार हार हो रही थी। फ्रांसीसी अपने पुराने प्रतिद्वंद्वियों की इन कठिनाइयों का फ़ायदा उठाना चाहते थे और उसका भी मुकाबला अंग्रेज़ों को करना पड़ रहा था। पर भारत में इस समय अंग्रेज़ों का नेतृत्व जोशीला और अनुभवी गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग कर रहा था। उसने पूरे विश्वास और दृढ़ता के साथ अपने कदम उठाए। युद्ध में जीत किसी पक्ष की नहीं हुई और युद्ध थम सा गया। सत्रह सौ बयासी की सलबई की संधि के साथ शांति स्थापित हुई। इस संधि के अनुसार स्थिति को यथावत बनाए रखना था। इससे अंग्रेज़ भारतीय शासकों की मिली जुली शक्ति का सामना करने से बच गए। इस युद्ध में, जिसे प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध कहा जाता है, किसी की जीत नहीं हुई। मगर इससे करीब अंग्रेज़ बीस वर्षों के लिए मराठाओं, मराठों की ओर से निश्चिंत हो गए, जो तब भारत की सबसे बड़ी शक्ति थे। इस समय का लाभ उठाकर अंग्रेज़ों ने बंगाल प्रेसिडेंसी में अपनी स्थिति को मज़बूत बनाया, जबकि मराठे आपसी झगड़ों में अपनी शक्ति बर्बाद करते रहे। इसके अलावा सलबई की संधि के कारण अंग्रेज़ मैसूर पर दबाव डालने में सफल रहे, क्योंकि मराठों ने उनसे वादा किया कि हैदर अली से अपनी खोई हुई ज़मीन वापस लेने में वे अंग्रेज़ों की सहायता करेंगे। अंग्रेज़ फिर एक बार भारतीय शासकों में फूट डालने में सफल रहे। इस बीच इस बीच 1780 में हैदर अली से एक बार फिर युद्ध आरंभ हो गया। अपने पुराने कारनामे दोहराते हुए हैदर अली ने कर्नाटक में अंग्रेज़ सेनाओं को बार बार हराया और उन्हें बड़ी संख्या में आत्मसमर्पण करने पर बाध्य कर दिया। जल्द ही लगभग पूरा कर्नाटक उसके कब्जे में आ गया, पर अंग्रेज़ों की शक्ति और कूटनीति ने एक बार फिर उन्हें बचा लिया। वारेन हेस्टिंग ने निज़ाम को गुंटूर का जिला देकर तोड़ लिया और उसे ब्रिटिश विरोधी गठजोड़ से अलग करा दिया। सत्रह सौ इक्यासी और बयासी में उसने मराठा, मराठों से शांति समझौता कर लिया और इस तरह उसकी सेना का एक बड़ा भाग मैसूर के युद्ध के साथ मुक्त हो गया। जुलाई सत्रह सौ इक्यासी में आयकूट की कमान में ब्रिटिश सेना ने पोर्टो नाओ में हैदर अली को हराकर मद्रास को बचा लिया। दिसंबर सत्रह सौ बयासी में हैदर अली के मृत्यु के बाद उसके बेटे टीपू सुल्तान ने युद्ध जारी रखा। चूँकि दोनों में से कोई भी पक्ष दूसरे को हराने की स्थिति में न था, इसलिए उन्होंने मार्च सत्रह सौ चौरासी में शांति संधि कर ली और एक दूसरे को जीते हुए इलाके लौटा दिए। इस तरह यह सिद्ध हो गया कि अंग्रेज़ अभी इतने कमज़ोर हैं कि मराठों या मैसूर को नहीं हरा सकते, पर भारत में अपने बलबूते पर खड़े होने की योग्यता उन्होंने निश्चित कर दिखा दी थी। मैसूर के साथ अंग्रेज़ों का तीसरा टकराव उनके लिए अधिक लाभप्रद सिद्ध हुआ। सत्रह सौ चौरासी की संधि ने टीपू और अंग्रेज़ों के झगड़े की जड़ समाप्त नहीं किया था, बल्कि युद्ध को केवल टाल भर दिया था। ईस्ट इंडिया कंपनी ने अधिकारी टीपू के जानी दुश्मन थे। वे उसे दक्षिण में अपना सबसे शक्तिशाली शत्रु समझते थे।
जो दक्षिण भारत की जीत में उनको उनके लिए प्रमुख बाधक बना हुआ था। टीपू भी अंग्रेज़ों से सख्त नफरत करता था और अपनी स्वाधीनता के लिए सबसे बड़ा खतरा समझकर उन्हें भारत से बाहर खदेड़ने पर अड़ा हुआ था। दोनों के बीच सत्रह सौ नवासी में फिर युद्ध भड़क उठा और अंततः सत्रह सौ बानवे में टीपू की हार हुई। श्रीरंगपट्टम में हुई संधि के अनुसार टीपू ने अपना आधा राज्य अंग्रेज़ों और उसके सहयोगियों को दे दिया और साथ ही तीन तीन सौ तीस लाख रुपए हर्जाना भी दिया। अब लॉर्ड वेलेजली के काल में अंग्रेज़ों का प्रसार। भारत में ब्रिटिश शासन का दूसरा बड़ा प्रसार लॉर्ड वेलेजली यानी सत्रह सौ अट्ठानवे से आठ सौ अठारह सौ पाँच के काल में हुआ। वह सत्रह सौ अट्ठानवे में ऐसे समय भारत आया था जब अंग्रेज़ पूरी दुनिया के में फ्रांस के साथ ज़िंदगी और मौत की लड़ाई लड़ रहे थे। इस समय तक अंग्रेज़ों की नीति यह थी कि अपने लाभों और साधनों की स्थिति को सुदृढ़ बनाया जाए, नए इलाकों, इलाके तभी जीते जाएँ जब बड़े भारतीय शासकों को दुश्मन बनाए बिना सुरक्षापूर्वक ऐसे, ऐसा कर सकना संभव हो। वेलेजली ने फैसला किया कि समय आ चुका है कि जितने अधिक भारतीय राज्य संभव हों ब्रिटिश नियंत्रण में लाए जाएँ। सत्रह सौ सत्तानवे तक दो प्रमुख भारतीय शक्तियों अर्थात मैसूर और मराठों की शक्ति क्षीण हो चुकी थी। भारत में राजनीतिक परिस्थितियाँ प्रसार के लिए अनुकूल थीं, क्योंकि प्रसार करना अब आसान होने के साथ साथ लाभप्रद भी था। अपने राजनीतिक उद्देश्य पूरे करने के लिए वेलेजली ने तीन उपायों का सहारा लिया: सहायक संधि प्रथा, खुला युद्ध और पहले से अधीन बनाए जा चुके शासकों का इलाका हड़प हड़पना। किसी भारतीय शासकों शासक से पैसा लेकर ब्रिटिश सेना की मदद देने की नीति तो बहुत पुरानी थी, फिर भी वेलेजली ने इस नीति को एक निश्चित रूपरेखा दी और इसका उपयोग भारतीय शासकों को कंपनी के अधीन बनाने के लिए किया। उसकी सहायक संधि प्रथा की नीति के अनुसार किसी सहयोगी भारतीय राज्य के शासक को ब्रिटिश सेना अपने राज्य में रखनी पड़ती थी, उसके रखरखाव के लिए अनुदान देना पड़ता था। यह सब कहने को उसकी सुरक्षा के लिए किया जाता था, मगर वास्तव में यह उस भारतीय शासक से कंपनी के खिरात दिलवाने का एक ढंग था। कभी कभी कोई शासक वार्षिक अनुदान न देकर अपने राज्य का कोई भाग दे देता था। सहायक संधि के अनुसार आमतौर पर भारतीय शासक को यह भी मानना पड़ता था कि वह अपने दरबार में एक ब्रिटिश रेजिडेंट रखेगा, अंग्रेज़ों की स्वीकृति के बिना किसी किसी और यूरोपीय को अपनी सेवा में नहीं रखेगा। गवर्नर जनरल गवर्नर जनरल से सलाह लिए बिना किसी दूसरे भारतीय शासक से कोई बातचीत नहीं करेगा। इसके बदले अंग्रेज़ उस शासक की दुश्मनी से, दुश्मनों से रक्षा करना, करने का वचन देते। वे सहयोगियों के अंदरूनी मामलों में दखल न देने का भी वादा करते। पर यह वादा ऐसा था जिसे शायद कभी भी ही पूरा किया गया। वास्तव में सहायक संधि पर हस्ताक्षर करके कोई भारतीय राज्य अपनी स्वाधीनता लगभग गंवा ही बैठता था। वह आत्मरक्षा, कूटनीतिक संबंध बनाने, विदेशी विशेषज्ञ रखने तथा पड़ोसियों के साथ आपसी झगड़े के अधिकार ही खो बैठता था। वास्तव में उस भारतीय शासक की बाहरी मामलों में सारी प्रभुता समाप्त हो जाती। वह ब्रिटिश रेजिडेंट के अधिकाधिक अधीन होता जाता था। राज्य के रोज़मर्रा के प्रशासन में हस्तक्षेप करता रहता था। इसके अलावा इस प्रथा के कारण सुरक्षा प्राप्त राज्य अंदर से खोखला होने लगता था। अंग्रेज़ों की दी हुई सहायक सेना का खर्च बहुत अधिक होता था और वास्तव में वह उस राज्य की क्षमता से काफ़ी बाहर होता था। मनमाने ढंग से तय किए गए और बनावटी ढंग से बढ़ाए जाने वाले इस अनुदान के कारण उस राज्य की अर्थव्यवस्था छिन्न भिन्न और जनता निर्धन हो जाती थी। इस सहायक संधि प्रथा के कारण सुरक्षा प्राप्त राज्य की सेनाएँ भी भंग कर दी गईं। लाखों सैनिक और अधिकारी अपनी पैतृक जीविका से वंचित हो गए, जिससे देश में बदहाली और गरीबी फैल गई। इसके अलावा सुरक्षा प्राप्त कर राज्यों के शासक अपनी जनता के हितों को अनदेखा तथा उसका दमन करने लगे, क्योंकि अब उन्हें बाहर का, बाहर उन्हें जनता का डर नहीं रह गया था। चूँकि अंग्रेज़ों ने उन्हें अंदरूनी बाहरी दुश्मनों से रक्षा का वचन दिया था, इसलिए उनमें अब अच्छे शासक बनने का कोई लोभ नहीं रह गया। दूसरी तरफ़ सहायक संधि अंग्रेज़ों के लिए अत्यंत लाभदायक थी। अब वे भा, भारतीय राज्यों के खर्च पर एक बड़ी सेना रखते थे, रख सकते थे। अब वे अपने खुद के क्षेत्र से बहुत दूर लड़ाइयाँ लड़ सकते थे, क्योंकि कोई भी युद्ध होता तो होता तो या तो उसके सहयोगियों के क्षेत्र में होता या उसके शत्रुओं के। वे अपने सुरक्षा प्राप्त सहयोगी के रक्षा और विदेशी संबंधों के मामलों पर पूरा नियंत्रण रख रहे थे। उसकी ज़मीन पर एक शक्तिशाली सेना रखते थे और जब भी चाहे उसे अयोग्य घोषित करके उसका शासन समाप्त कर उसके क्षेत्र को हड़प सकते थे। जहाँ तक अंग्रेज़ों का सवाल था, सहायक संधि की यह प्रथा एक ब्रिटिश लेखक के शब्दों में अपने सहयोगियों को बकरी की तरह खिला पिलाकर मोटा रखने की प्रथा थी, जब तक वे जिबह करने के काबिल न हो जाएँ।
लॉर्ड वेलेजली ने सत्रह सौ अट्ठानवे से अट्ठा और 1800 में हैदराबाद के निज़ाम के साथ सहायक संधियाँ की। सहायक सेनाओं के खर्च के नाम पर नगद पैसा देने की बजाय निज़ाम ने कंपनी को अपने राज्य का एक भाग दे दिया। 1801 में अवध के नवाब को सहायक संधि के लिए मजबूर किया गया। एक बड़ी सेना के बदले में नवाब को मजबूर होकर अपना लगभग आधा राज्य अंग्रेज़ों को देना पड़ा, जिसमें रुहेलखंड का इलाका और गंगा यमुना का दोआब भी शामिल थे। उसकी अपनी सेना लगभग पूरी तरह भंग कर दी गई और अंग्रेज़ों को यह अधिकार मिल गया कि वे उनकी राज्य के किसी भी भाग में अपनी सेनाएँ तैनात कर सकें। वेलेजली मैसूर, कर्नाटक और सूरत के साथ और कड़ाई से पेश आया। निश्चित ही मैसूर का सुल्तान टापू टीपू सुल्तान कभी सहायक संधि के लिए तैयार नहीं हुआ। उल्टे उसे सत्रह सौ बानवे में अपना जो आधा राज्य देना पड़ा था, उसी को वह कभी भूल न सका। वह अंग्रेज़ों के साथ अपने अवश्य भावी युद्ध के लिए अपनी सेना को लगातार मज़बूत बनाता रहा। उसने क्रांतिकारी फ्रांस के साथ गठजोड़ की बात भी चलाई। उसने एक ब्रिटिश विरोधी गठजोड़ बनाने के लिए अफ़गानिस्तान, अरब और तुर्की तुर्की में भी अपने दूत भेजे। ब्रिटिश सेना ने सत्रह सौ निन्यानवे में टीपू पर हमला किया और एक संक्षिप्त मगर भयानक युद्ध के बाद फ्रांसीसी सहायता करने सहायता पहुँचने के पहले ही उसे हरा दिया गया। टीपू ने अभी भी गिड़गिड़ाकर शांति की भीख मांगने से इनकार कर दिया। उसने गर्वपूर्वक घोषणा की कि काफिरों का दयनीय दास बनकर उनके पेंशन प्राप्त राजाओं और नवाबों को अपनी सूची में शामिल होकर जीने से अच्छा एक योद्धा की तरह मर जाना है। अपनी राजधानी श्रीरंगपट्टम की रक्षा करते हुए वह चार मई सत्रह सौ निन्यानवे निन्यानवे को बहादुरों की मौत मरा। उसकी सेना अंत तक वफादार बनी रही। टीपू का लगभग आधा राज्य अंग्रेज़ों और उसके सहयोगियों निज़ाम के बीच बट गया। मैसूर राज्य का शेष भाग उन राजाओं के राजवंशों को वापस दे दिया गया जिसने हैदर अली से जि, जि, जिस जिनसे हैदर अली ने राज्य छीना था। नए राजा को मजबूर करके एक विशेष सहायक संधि पर हस्ताक्षर कराए गए, जिसके अनुसार अगर गवर्नर जनरल आवश्यकता समझे तो राज्य का शासन खुद संभाल सकता था। वास्तव में अंग्रेज़ों ने मैसूर की को कंपनी पर पूरी तरह आश्रित बना दिया। 1801 में लॉर्ड वेलेजली ने कर्नाटक के के पिट्ठू नवाब पर एक नई संधि लाद दी और उसे मजबूर किया कि वह पेंशन लेकर अपना राज्य कंपनी को सौंप दे। अब मैसूर से मालाबार समेत जो क्षेत्र छीने गए थे।
अब मैसूर से मालाबार समेत जो राज्य छीने गए थे, उनमें कर्नाटक को मिलाकर मद्रास प्रेसिडेंसी बनाई गई, जो सत्रह सौ, जो उन्नीस सौ सैंतालीस तक जारी रही। इसी तरह तंजौर और सूरत राज्य भी हड़प लिए गए और उनके शासकों को पेंशन देकर किनारे पर दिया गया। किनारे, उनको पेंशन देकर किनारे कर दिया गया। इस समय मराठा साम्राज्य पाँच बड़े सरदारों का एक महासंघ था। ये थे पूना का पेशवा, बड़ौदा का गायकवाड़, ग्वालियर का सिंधिया, इंदौर का होलकर और सभी सरदार आपसी झगड़ों में कट मर रहे थे। नागपुर के भोंसले पेशवा का महासंघ का नाम मात्र का प्रमुख था, लेकिन ये सभी सरदार आपसी आपसी झगड़ों में कट मर रहे थे और बढ़ते हुए विदेशियों के खतरों की ओर से बेखबर थे। वेलेजली ने बार बार पेशवा और सिंधिया के आगे सहायक संधि का प्रस्ताव रखा था, मगर दूरदर्शी नाना फडणवीस ने इस जाल में फंसने से इनकार कर दिया था। मगर 25 अक्टूबर 1802 को जब दिवाली के दिन होलकर ने पेशवा और सिंधिया को की मिलीजुली सेना को हरा दिया तो कायर पेशवा बाजीराव द्वितीय भागकर अंग्रेज़ों की शरण में जा पहुँचा और वर्ष अठारह सौ बानवे के अंतिम दिन उसने बसाई में एक सहायक संधि पर हस्ताक्षर कर दिए। यह जीत कुछ आसानी से ही मिल गई थी, मगर एक बात पर वेलेजली गलत था। अभिमानी मराठा सरदार बिना लड़ाई के अपनी स्वाधीनता की परंपरा छोड़ने वाले नहीं थे, मगर संकट की इस घड़ी में भी वे साझे शत्रु के खिलाफ एकजुट नहीं हुए। जब सिंधिया और भोसले अंग्रेज़ों से लड़ रहे थे, तब होलकर चुपचाप दूर खड़ा था और गायकवाड़ अंग्रेज़ों की मदद कर रहा था। फिर जब होलकर ने तलवार उठाई तो भोसले और सिंधिया ने अपना बदला चुकाया। दक्षिण में आर्थर वेलेजली की कमान में ब्रिटिश सेना ने असाय में सितंबर 1803 में में और फिर अरगांव में नवंबर में सिंधिया और भोसले की मिलीजुली सेना को हराया। उत्तर से लॉर्ड लेक ने नवंबर की पहली तारीख को लसवाड़ी में सिंधिया की सेना को तहस नहस कर दिया था और अलीगढ़, दिल्ली और आगरा पर कब्जा कर लिया। भारत का अंधा सम्राट एक बार फिर कंपनी का पेंशनखोर हो गया। मित्र मराठा राज्यों की को शांति की बातचीत चलानी पड़ी। अब वे वे दोनों कंपनी के अधीनस्थ सहयोगी बन गए। उन्होंने अंग्रेज़ों को अपने राज्यों के कुछ भाग दिए, अपने रज, अपने दरबारों में अंग्रेज़ रेजिडेंट रखे और अंग्रेज़ों की सहमत के बिना यूरोपियों को सेवा में न रखने का वचन दिया। अब उड़ीसा के समुद्र तट पर और यमुना, गंगा यमुना के दोआब पर अंग्रेज़ों का पूर्ण अधिकार हो गया। पेशवा उनके हाथों की एक कठपुतली बनकर रह गया। वेलेजली ने अब, अब अपना ध्यान होलकर पर केंद्रित किया, पर यशवंतराव होलकर अंग्रेज़ों के लिए काफ़ी भारी साबित हुआ।
और अंत तक ब्रिटिश सेना से लड़ता रहा। जब लेक ने राजा के किले को तोड़ने की असफल कोशिश की, तब होलकर के सहयोगी भरतपुर के राजा को भारी नुकसान पहुँचाया। इसके अलावा होलकर परिवार के साथ अपनी पुरानी दुश्मनी भुलाकर सिंधिया उससे हाथ मिलाने की बात सोचने लगा। दूसरी ओर ईस्ट इंडिया कंपनी के शेयर होल्डरों को पता चला कि युद्ध के ज़रिए प्रसार की नीति बहुत महँगी पड़ रही थी और उनका मुनाफा इससे कम हो रहा था। कंपनी का कर्ज जो सत्रह सौ सत्तानवे में एक सत, एक सौ सत्तर लाख पाउंड था, 1806 तक बढ़कर 310 लाख पाउंड हो चुका था। इसके अलावा ब्रिटेन के वित्तीय साधन ऐसे समय में खत्म हो रहे थे जब नेपोलियन यूरोप में एक बार फिर एक बड़ा खतरा बन रहा था। ब्रिटिश राजनेताओं और कंपनी के डायरेक्टरों को लगा कि अब आगे सा आगे प्रसार रोक देने, फिजूल खर्ची बंद करने और भारत में ब्रिटेन की उपलब्धियों को सुरक्षित करने और मज़बूत बनाने का समय आ चुका है। इसलिए वेलेजली को भारत से वापस बुला लिया गया और कंपनी ने जनवरी 1806 में राजघाट की संधि के द्वारा होलकर के साथ शांति स्थापित कर उसे उसके राज्य का एक बड़ा भाग लौटा दिया। वेलेजली की प्रसार नीति सफलता के निकट पहुँचते ही रोक दी गई थी, पर फिर भी इसके नतीजतन ईस्ट इंडिया कंपनी भारत की सबसे बड़ी शक्ति बन चुकी थी। कंपनी की न्यायिक सेवा के के एक युवक अधिकारी हेनरी रोबरवाला ने 1805 में लिखा, भारत में मौजूद हर अंग्रेज़ गर्व से भरा और अकड़ा हुआ है। वह अपने को एक विजित जनता का विजेता मानता है और अपने नीचे के हर व्यक्ति को कुछ श्रेष्ठता की श्रेष्ठता की भावना से देखता है। अब लॉर्ड हेस्टिंग के काल में प्रसार।